छात्रों नमस्कार। आज हम बात करेंगे लोदी वंश के शासक सिकंदर लोदी की, जिसने दिल्ली सल्तनत पर चौदह सौ नवासी से 1517 तक शासन किया और वह लोदी वंश के संस्थापक बहलोल लोदी का पुत्र था। तो छात्रों, शुरू करते हैं। सिकंदर लोदी बहलोल लोदी की तीसरी बेगम हेमा से उत्पन्न हुआ था। हेमा एक स्वर्णकार की पुत्री थी। सिकंदर लोदी के बचपन का नाम निजाम शाह था। बहलोल उसे अत्यंत प्रेम करता था, अतः वह स्वाभाविक ही था कि बहलोल ने निजाम शाह का बचपन से ही हर बात का माकूल इंतज़ाम कर दिया था। अपने खाने खाना फार्मूली को उसने निजाम शाह का संरक्षक नियुक्त किया था। उसके जीवन को सुखद बनाने की दृष्टि से सुल्तान ने उसे संभल का सूबेदार नियुक्त किया और इच्छा व्यक्त की कि जिस प्रकार सरहिंद की सूबेदारी मुझे शुभ सिद्ध हुई, उसी प्रकार निजाम शाह को संभल की जागीरी शुभ सिद्ध हो। इससे तात्पर्य यह था कि वह उसे दिल्ली का सुल्तान देखना चाहता था। फिर भी निजाम शाह आसानी से दिल्ली का सुल्तान नहीं बन सका। उसके अन्य दो भाइयों बारबक शाह और आजम हुमायूं ने उसका विरोध किया। जब मिलौली गांव में उत्तराधिकार के प्रश्न पर अमीरों की सभा हुई तो वह केवल खाने खाना फार्मूली के सहयोग से ही सुल्तान बन सका। निजाम शाह की आकृति सुंदर थी, वह अपने अनेक गुणों से परिपूर्ण था। उसकी वीरता पर सुल्तान को पूर्ण विश्वास था। जब निजाम शाह ने तातार खां को अंबाला के समीप हरा दिया था तो बहलोल लोदी ने उसे अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया। जब सुल्तान रुग्ण अवस्था में था तो अमीरों ने उसकी उत्तराधिकारी के बारे में इच्छा जाननी चाहिए थी। सुल्तान ने निजाम शाह को बुलाया, जो उस समय दिल्ली से 80 किलोमीटर दूर था। वह अपनी सेना सहित दिल्ली के समीप छावनी में आ गया। अपने संरक्षक खाने खाना फार्मूली की सलाह से वह सुल्तान बन गया। 17 जुलाई शुक्रवार चौदह सौ नवासी ईस्वी को जलाली में उसका राज्याभिषेक हुआ था। वह अपने को सिकंदर शाह की पदवी से अलंकृत किया उसने।
उसकी, अब हम देखेंगे उसकी आरंभिक कठिनाइयाँ। निजाम शाह को प्रशासन का अच्छा अनुभव था। सर्वप्रथम सरहिंद का हाकिम नियुक्त हुआ था। पिता की अनुपस्थिति में वह दिल्ली का शासन भी संचालित कर चुका था। अपने पिता के शासनकाल में ही वह अनेक विद्रोह दबा चुका था। सुल्तान ने उसे अपना उत्तराधिकारी अपने जीवन काल में ही मान लिया था। गद्दी पर बैठते समय उसकी आयु भी 31 वर्ष हो चुकी थी, पर फिर भी जब वह सुल्तान बना तो उसे अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। उसके समक्ष जो कठिनाइयाँ थीं उन पर नज़र डालते हैं। पहली, उसके सामने प्रथम कठिनाई यह थी कि वह एक स्वर्णकार की पुत्री से जन्मा था, अतः अफगान उसे सुल्तान स्वीकार करने में हीनता समझते थे। इस कारण उसे अपने व्यवहार से यह दिखाना था कि वह एक सच्चा मुसलमान है और व्यवहार में भी वह किसी अफगान से कम नहीं है। दूसरी कठिनाई, उसके अन्य भ्राता उसका विरोध कर रहे थे। उसने बारबक शाह का विरोध प्रमुख था, अतः उनके विरोध के सामने अपनी सुरक्षा का प्रश्न भी प्रमुख था। तीसरी कठिनाई, विभिन्न प्रांतों के सूबेदार अभी तक पूर्णतः उसकी अधीनता मानने को तैयार नहीं थे। विशेष रूप से जौनपुर के सरकी सूबेदार उसका विरोध कर रहे थे, अतः उसे उन पर भी कड़ी दृष्टि रखने की आवश्यकता थी। चौथा, दक्षिण में भी उसका राज्य सुरक्षित नहीं था। ग्वालियर, धौलपुर तथा राज्य विस्तार के लिए बयाना के मुस्लिम सूबेदार को परास्त करना अनिवार्य था। पांचवा, इनके अलावा नए सुल्तान के सामने रिक्त राजकोष की भी समस्या थी। अब हम देखते हैं सिकंदर के सामने जो कठिनाइयाँ थी उन कठिनाइयों का उसने कैसे निवारण किया। इन उपरोक्त समस्याओं के समाधान हेतु सुल्तान ने प्रथम अपने विरोधियों को अपनी ओर मिलाने हेतु कुछ प्रलोभनकारी कार्य किए। पहला कार्य, उसने सैनिकों से को दो से चार महीनों का वेतन पुरस्कार स्वरूप दे दिया। दूसरा, उसने अमीरों को सुंदर वस्त्र तथा आकर्षक पद देकर प्रसन्न करने का प्रयास किया। इन प्रयत्नों के उपरांत उसने अपने विरोधियों का दमन आरंभ कर दिया।
राज्य का उसने दौरा किया तथा जिसे भी उसने अपना विरोधी पाया उसको ही उसने दबा दिया। इस चक्कर में आलम खां और ईसा खां लोदी उसके विरोध से हट गए। यहाँ भी सुल्तान ने तुष्टिकरण की नीति अपनाई। आलम खां को परास्त करके भी उसे इटावा का जागीरदार नियुक्त किया। ईसा खां घायल होने के कारण कुछ दिनों बाद मर गया। उसके स्थान पर उसने गणेश शमशाबाद को हाकिम नियुक्त किया। तीसरा, उसने अपने चचेरे भाई आजम हुमायूं की खबर ली, जो अब तक अपने को दिल्ली का सुल्तान समझे बैठा था। आजम हुमायूं को भी सुल्तान ने परास्त किया तथा उससे कालपी छीन ली। बयाना के हाकिम को पदच्युत कर उसने वहाँ खाने खाना फार्मूली को सूबेदार नियुक्त कर दिया। ग्वालियर के राजा ने बिना युद्ध के ही सुल्तान की अधीनता स्वीकार कर ली। चौथा, उसने बारबक शाह को परास्त कर जौनपुर प्राप्त कर लिया। इस प्रकार तीन वर्षों के भीतर ही सुल्तान सिकंदर लोदी ने अपने विरोधियों का दमन कर राज्य में अपनी प्रभुसत्ता स्थापित कर ली। 1504 में सिकंदर लोदी ने धौलपुर पर आक्रमण करके धौलपुर के शासक को पराजित किया। 1512-13 ईस्वी में वह चंदेरी पर भी अधिकार करने में सफल रहा। इस प्रकार उसने अपने विरोधियों का दमन किया और राज्य में अपनी स्थिति मजबूत की और कठिनाइयों का निवारण किया। अब हम देखते हैं उसकी धार्मिक नीति। तत्कालीन मुस्लिम इतिहासकार उसके व्यक्तिगत जीवन के आधार पर उसे धर्म का कट्टर नहीं मानते, पर उसके कार्य बताते हैं कि वह एक धर्मांध था। वह शरा में पूर्ण आस्था रखता था। कई इतिहासकारों ने तो धर्म के मामलों में उसे दूसरा फिरोज शाह बताया है। उसने थानेश्वर के तालाब में हिंदुओं का स्नान करना वर्जित कर दिया तथा उसने कई देवालयों को धाराशायी कर उसके स्थान पर मस्जिदों का निर्माण करवाया तथा उसने कई मूर्तियों को भी खंडित करवाया। देव मूर्तियों को वह खंडित कर दिया करता था। उसने नगरकोट के ज्वालामुखी मंदिर की पवित्र मूर्ति को तोड़ डाला और उसके टुकड़े कसाईयों को बंटवा दिए। मथुरा में उसने यमुना के किनारे स्नान करना वर्जित कर दिया।
जनता का विश्वास था कि सुल्तान भूत प्रेत में विश्वास करता है, परंतु वास्तव में देखा जाए तो वह न तो धर्मांध ही था, न धर्म विरोधी, क्योंकि धार्मिक आडंबरों में जाने से वह अपने मुसलमान भाइयों को भी रोकता था। उसने हिंदुओं की धार्मिक भावनाओं को ठेस केवल इसलिए पहुंचाई कि उसके अफगान भाई आश्वस्त हो जाएं कि वह सुनारिन का पुत्र होते हुए भी सच्चा मुसलमान है। वह नहीं चाहता था कि मुस्लिम औरतें पीरों की मज़ारों पर जावें। मुहर्रम निकालना भी वह धर्म विरोधी मानता था। अब हम देखेंगे सिकंदर लोदी का शासन प्रबंध। सिकंदर लोदी ने सत्ता का केंद्रीकरण किया। अफगान सरदारों को अपनी प्रभुसत्ता स्वीकार करने के लिए बाध्य किया। सूबेदारों को उसने अपने नियंत्रण में रखा। उसने अमीरों के हिसाब की जांच करना प्रारंभ किया। राजस्व की चोरी करने वालों को उसने कठोर दंड दिए। अलाउद्दीन व बलबन की भांति उसने गुप्तचर विभाग की स्थापना की। तारीख दाऊदी लिखता है कि उसके शासनकाल में अनाज, वस्त्र व जीवन की अन्य वस्तुएं बड़ी सस्ती थी। सरकारी रकम का गबन करने वाले कर्मचारियों को कठोर दंड दिया जाता था। कठोर होने के साथ साथ वह दयालु भी था। दीन मनुष्य की फरियाद सुनने के लिए वह सदा उद्यत रहता था तथा उनकी सहायता भी करता था। न्याय करने में वह विशेष रुचि रखता था। वह स्वयं सर्वोच्च न्यायाधीश था। इसलिए सिकंदर लोदी अपने वंश का सबसे योग्य शासक माना जाता है। शासक की दृष्टि से वह निपुण था। उसने अपने प्रशासनिक कार्यों से अपने दिल्ली के लुप्त गौरव को पुनर्जीवित किया। उसने कई जनहित के कार्य कर जनता में अपना अच्छा स्थान बना लिया। व्यापारियों की सुविधा के लिए उसने सड़कों का निर्माण करवाया था। कृषि को उन्नत करने के प्रयास भी उसने किए। चौदह सौ पचानवे ईस्वी में जब अकाल पड़ा तो उसने जनता को मोहम्मद तुगलक के शासनकाल की भांति भूखे नहीं मरने दिया। अकाल के समय उसने अनाज पर से चुंगी हटा ली थी। निरंतर युद्ध व संघर्ष करने का प्रभाव उसके स्वास्थ्य पर बुरा पड़ा। मालवा पर आक्रमण करने की दृष्टि से वह बयाना गया था। जब वहां से लौटा तो बीमार पड़ गया। आरंभ में सुल्तान ने अपनी बीमारी के समाचार गुप्त रखे, पर जब वह राज्य करने में सर्वथा असमर्थ हो गया तो उसकी बीमारी के समाचार महल के बाहर प्रसारित हुए।
उसके रोग निदान के लिए विभिन्न कार्य किए गए, पर वे सब कार्य निष्फल रहे। अंत में सुल्तान 21 नवंबर 1517 ईस्वी को इस संसार से विदा हो गया। उसने 28 वर्ष शासन किया। उसकी मृत्यु के संदर्भ में यह भी किंवदंती प्रचलित है कि वह हाजी अब्दुल बहाव के शाप से मरा था। छात्रों, अब हम देखेंगे उसके चरित्र का मूल्यांकन, उसके गुण दोषों के बारे में विचार विमर्श करेंगे। सिकंदर लोदी की लगभग सभी इतिहासकारों ने प्रशंसा की है। उन्होंने उसके शारीरिक गुणों के साथ साथ उसके बौद्धिक गुण भी दर्शाए हैं। न्याय के क्षेत्र में उसे ऊंचा उठाया गया है, परंतु इन सब प्रशंसाओं के उपरांत भी वह अपने पिता बहलोल लोदी से न तो अधिक लोकप्रिय ही था, न अधिक आदर का पात्र ही था। अपनी कट्टर धार्मिक नीति के कारण उसने हिंदुओं को नाराज किया था। पिता के समान उसे कठिनाइयों का सामना नहीं करना पड़ा था। तब भी वह न अच्छा प्रशासन ही चला सका, न साम्राज्य को बढ़ा सका। यह सब होते हुए भी उसमें कुछ अपूर्व विशेषताएं थी। सिकंदर लोदी उदार वृत्ति का सुल्तान था। उसे धन का तनिक भी मोह नहीं था। यदि कहीं धन मिल जाता था तो वह उसे सामंतों में वितरित कर दिया करता था। सुल्तान साहित्य से भी अनुराग रखता था। वह स्वयं साहित्य मर्मज्ञ, कला पार की वह सुसंस्कृत मस्तिष्क वाला था। वह स्वयं कविता भी करता था। वह विद्वानों की संगत में रहना पसंद करता था। वह विद्वानों को सदैव अपने यहाँ आश्रय देता था। उसकी उदारता तथा उसके साहित्यिक अनुराग के कारण अरब ईरान से कई विद्वान उसके दरबार में एकत्रित हो गए थे। रिजकुल्लाह मुस्ताकी उसके समय का इतिहासकार, वह उस समय हिंदी व फारसी का विख्यात विद्वान था। उसके दरबार में सुलेखकों का भी अभाव नहीं था। मियाँ ताहिर उस समय का सुलेखक तथा माना हुआ डॉक्टर था। सिकंदर लोदी स्वयं फारसी साहित्य का अच्छा ज्ञान रखता था। वह कविता भी करता था। शिक्षा व कला के क्षेत्र में वह फिरोज के समान था। वह कला प्रेमी भी था। स्थापत्य कला के क्षेत्र में हम उसके द्वारा बसाए गए आगरा नगर को ले सकते हैं। 1506 ईस्वी में बहुत सोच समझकर सिकंदर लोदी ने इस नगर की नींव रखी थी। डॉक्टर ए एल श्रीवास्तव में उसे लोदी वंश का सबसे योग्य सुल्तान माना है, परंतु वह अपने पिता के भांति स्वयं को बराबर वालों में प्रमुख मानने को तैयार नहीं था। उसने अमीरों में यह स्पष्ट कर दिया था कि वे सुल्तान के सेवक हैं। तो छात्रों, ये था सिकंदर लोधी पर टॉपिक जो ख़त्म होता है। अगले वीडियो में हम इब्राहिम लोदी के बारे में अध्ययन करेंगे, जो लोदी वंश का अंतिम शासक था, <coughs> जिसने 1517 से 1526 ईस्वी तक भारतवर्ष पर शासन किया। Thank you.